अब वेलकम् टो माई चनल क्विक्फिक्स इंडिया मेरा नाम है रवी चंतराना दोस्तो आज के मज़े दार वीडियो में हम लोग देखने वाले टायर की अनकणिशनल वारंटी होती क्या है और क्या-क्या कंडिशनल वारंटी में तो यह वीडियो को पूरा देखिए पूरा सब कुछ हम लोग आज के वीडियो में देखने कर घाड़ी का काफी लोगों को बजेट बनाना होता है क्योंकि काफी महेंगा आते हैं तो दोस्तों अनकंडिशनल वारंटी क्या होता है कंडिशनल वारंटी क्या होता है यह सारी चीज़े हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तों वीडियो चालो करने के पहले आपसे रिक्वेस्ट करना देते हैं तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले दोस्तों हम लोग समझेंगे कंडिशनल वारंटी और अनकंडिशनल वारंटी क्या होती है कंडिशनल वारंटी और अनकंडिशनल वारंटी की कि युझा है ऐसे लो आप और traditional warranty होती है उसके अंदर भी काफी conditions होते हैं क्या क्या conditions होते हैं ये वडीयो के देखिए विडियो को तो भी unconditional warranty मैं जैसा आपका टायर कटता है फजाता है या आपका Whilst कोई बल जा आता है तो उस situation में company pro-rata basis पे ध्यान रखिए मैंने बताया pro-rata so pro-rata basis पे यह company उसे पास करके आपको as a gesture of goodwill आपको नया tire offer करती है तो क्या होता यह pro-rata कैसा calculation होता है यह सारी चीज़े हम लोग इस वीडियो में देखेंगे ब्रांड कोन से कोन से इस चीज़ों में काफी ज्यादा ब्रांड्स है सारे ब्रांड्स इस वीडियो में कवर करना पॉसिबल नहीं है लेकिन जो में शिक्स ब्रांड्स है जो की काफी अच्छा मार्केट शेर बना के रख्या है उसी छे ब्रांड के बार हमें दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं अगर कंडिशन होते हैं अनकंडिशनल वारंटी में यह भी आज देखते हैं अगर आपका टायर जो होता है वह एक्सपोज हो चुका है 1.6 mm जो लीगल ट्रेड लि हुआ है मतलब कोई गाड़ी का एक्सिदेंट हो चुका है उसमें टायर कट हो गया है तो सिच्वेशन में भी कोई भी कंपनी आपको सपोर्ट नहीं करेगा टायर माउंटिंग करते होगा अगर दोस्तों टायर डैमेज हो जाता है या रॉंग फिट्मेंट किया है उसके व वो दूसरे टायर जाते है आपको दूस्तों अगर अंकंडिशनल वारंटी का उफर चीए तो आपको जो टायर है यह ऑथराइज डिलर से ही बाइ करना होता है और उसे रिजिस्टर भी करना होता है अब दोस्तों अगर अमेजॉन से खरीतते हो तो उस सीचुएशन में कंडिशनल वारंटी मिलेंगी तो आप अमेजॉन पर ना खरीदे टायर मार्केट पर जो के खरीदे टायर मार्केट डॉट कॉम जो है यह अच्छा पोटल है जहां पर आप जाके देख सकते हो कि कौन से कौन से टाइप के टायर आपको चाहिए जब बात आती है दोस्तों ब्रिस्टोन हो मिशलीन हो अपोलो कहीं पर भी और इंडिया में अगर आपका टायर रजिस्टर है तो आप कोई भी ऑथराइस डिलर के पास में जाके क्लेम कर सकते हो टायर जो है दोस्तों वह लीगली इंपोर्डेट होना चाहिए जैसा ब्रिस्टोन है यह मेडिन इंडि और काफी यह चीजे आपको ध्यान में रखनी जरूरी है कि यही चीजे इंपोर्टन होती है आपका क्लेम के टाइम पर तो अगर आपका टायर पंचर हो जाता है वह जो कि रिपेरेबल होता है तो उस सिचुएशन में भी अप्लाइन नहीं होती है जिसे आपको रिपेर कर टायर खरीतते हो तो ही आपको अनकंडिशनल वारंटी मिलेगी यह भी एक कंडिशन अनकंडिशनल वारंटी में है तो दोस्तों पहले आपको समझाना चाहूंगा मैं कि लाइफ कैसे कैलकुलेट होती है जो टायर होते है उसके अंदर 8 mm का ट्रेड होता है जब फ्रेश टा ट्रेड है तो उसका अवरेज निकला जाता है अगर पहला ट्रेड है यहां पे अगर 5% है दूसरे टेर में 4% है और तीसरे में 5 है तो यह चारों का तीनों का अवरेज निकला जाता है चारों अगर है तो चारों का अवरेज निकला जाता है तो यह जो दोस्तों टर्म्स अ जाएगा काफी रिनाउन ब्राइंड है जापनीज ब्राइंड है इंडिया में इनका काफी बड़ा सेटफ़ प panda effectory है तो पहले इसके बारे में बात करेंगे बृस्तों ब्रिस्टन में प्रिस्टन से ऑंकइश्ण वर्णटिया ऑफर करना चालो किया है for a period of three years जो three years का जो period होता है वो होता है आपका date of installation से लेकिन यह जो है offer यह 1st September 2019 से 31st December 2020 तक तो इस बीच में आप कभी भी टायर डालते हो तो आपको ब्रिस्टाउन कुछ sizes पे जो की B series है और S series है जैसा B250 है B290 है या S248 है या S322 है यह जो patterns है इनके यह कुछ patterns के उपर ब्रिस्टाउन ने unconditional warranty देना चालो किया है जो premium pattern है जैसे की तुरांजा है पोटांजा है इको पिया जो है उसके उपर अभी भी ब्रिस्टाउन कोई भी unconditional warranty दे नहीं रहा है unconditional warranty में होता क्या है दोस्तों unconditional warranty में आगर आपका टायर करता है फटता है बल जा जाता है काफी चीजे है जैसे डामेज हो गया कोई भी इसे जो की repairable नहीं है तो उस situation में ब्रिस्टउन आपको प्रो रेटाबेसेस पे calculate करके देता है तो प्रोरेटाबेसेस क्या होता है प्रोरेटाबेसेस जैसे आज आपने टायर डाला कल आपका टायर फट जाता है तो आपने टायर हाडली कुछ यूज नहीं किया था आपको 100% replacement मिलता है लेकिन आपने अगर 10% चलाया है और 90% life बाकी है तो आपको 10% pay करने को आएगा 90% जो है वो करेगा अभी दोस्तों यह अप्टू 60% है 60% अगर आपका टायर खतम हो जाता है उसके बाद में अगर 65 होता है तो उसके ऊपर कोई unconditional warranty नहीं आपको नया टायर पर्चेस करना होगा तो अप्टू 60% और 3 यह विचेवर अर्लियर अगर आपका टायर है लेट से ब्रेंड है बेस्ट ब्रेंड है सब यूएच पी साइज के लिए तो मिशलीन ने दोस्तों रिसेंटली अभी लॉंच किया है प्रॉमिस प्लान प्रॉमिस प्लान में उन लोगों ने थोड़ा सा प्रीमियम जो एकी 125 रुपए से चालू होता है 1000 रुपए तक अगर आप अडिशनल प्रीमियम पे करते हो और उस तायर को रजिस्टर करवाते हो तो आपको मिशलीन भी अनकंडिशनल वारंटी दे रहा है जैसे दोस्तों मैंने बात किया था ब्रिस्टॉन में खाली B सीरीज पे या S सीरीज पे ही है लेकिन मिशलीन ने यह सारे प्रोड़क्त के ऊपर अनकंडिशनल वारंटी ओफर की है यह बनाया है यह लाटिट्यूट स्पोर्ट रहने दो पालट फोरेस्टी रहने दो जितनी भी गाडिया है जो भी साइज है सभी में आप प्लान खरीच सकते हो मिशलीन का अनकंडिशनल वारंटी के लिगल ट्रेड का लिमिट होता है जो भी टायर होता है उसका उसके नीचे अगर टायर होता है तो उस टायर को चलाना इल्लीगल होता है तो 1.6 mm तक आपको मिशलीन अनकंडिशनल वारंटी ओफर कर रहा है बाइप छोटा सा प्रीमियम आल की बात करें दोस्तों ब्रिस्ट कंपनी पे करेगा 10% आपको पे करना बेर करना पड़ेगा लेकिन जैसा ब्रिस्टोन का 60% था मिशलीन जो है 1.6 mm मतलब आप 80% तक भी 85% तक आप उस टायर को चला सकते हो तो 85% जैसा आपका यूज हो गया है 15% भी डिसकाउंट जो की काफी बड़ा डिसकाउंट होता है ब तो अगर वह तायर आप मिश्लीन में डालते हो तो आपको अनकन्इसिनल वारंटी लाइफ टां मिलेगा तो सिक्यूरिटी है जैसा इंशुरेंस प्रीमियम पर करते हो वैसा ही एक इंशुरेंस प्रीमिम आप मिश्लीन को दे रहे हो और मीश्लीन उसके अगेंस आपको promise कर रहा है कि वो आपको support करेगा lifetime तीसरा जो दोस्तों बात करते हैं हम लोग वो है Apollo की तो Apollo दोस्तों 4G life pattern लाया है 4G life जो एक limited size है उसके अंदर ही वो unconditional warranty offer कर रहा है जो उनके अलनेक है या Amazor है या कोई अलग patterns है उसके अंदर वो आपको unconditional warranty नहीं दे रहा है अपोलो का दोस्तों जो condition है वो है तो यह और फिफ्टी परसेंट विचेवर इस अर्लियर तो दो साल तक आपको warranty देता है 50% जो है ट्रेड रहना चाहिए 50% के उपर अगर होता है तो आपको Apollo भी सपोर्ट नहीं करेगा सेम सिच्वेशन है Apollo में भी कि आपको ऑफराइज डिलर से लेना है टायर आपका टायर रजिस्टर होना जरूरी होता है बात करते हैं गुडियर में दोस्तों कोटनीरी さंश्यश्मै। में जो भी पैटन्स अवेलेबल में आप अपको अन्कराल माशन के यूप कॉइर यह ये चाहा क्नदिशनल जब दॉस्टों जह्मोंध्योल लैंटी ट्रेडान्य में वारंस कर रहा है गूज क्लेगें ये पटन्टेंगल आपका टायर का cut लगता है फटता है तो आपको वन येर में unconditional warranty मिलती है बिना जिजक लेकिन इसमें आपको दिक्कत यह है कि अगर आपने आन्स टायर डाला है और आपका टायर कल फट जाता है तो आपको 50% ही offer करेगा जैसा मैंने बताया था ब्रिस्टोन में आपको जो प्रोरेटर डिसकाउंट होता है वैसा नहीं है यहां पे यहां पे आपको 50% ही जो आपने 10,000 का टायर खरीदा है आपका टायर अगर कल फटता है तो आपको 5,000 का ही support जो है योकामा करेगा तो यह जैसी बुर टायर पर है तो उनके तो उनका Premium पैटमीश अगहार लेकिन उनका प्रीमियम पैटन पे भी अनकंडिशनल वर्ateurs दे हाई लेकिन जो उनका जो पैंटन बहुंएस ममें आर्टवाटी पैटन है यह एक उनकोंप चीजों में आपको वेन्यू हो गया या फिर आपका एक्सेंट हो गया एलेंट्रा हो गया होंडा सीविक नहीं गाड़ी आई है उसमें भी हैंकुक लख्या रहा है महिंद्रा की जो प्रीमियम वेहिकल है अल्टूरस है या फिर वोल्सवागन का टिगवन है यह सारी नहीं गाड़ियों में भी हैंकुक के लख्या रहा है हैंकुक धीरे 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 अपना मार्केट शेयर इंडिया में बढ़ा रहा है तो उन्होंने कुछ साइजस पे अनकंडिशनल वारंटी ओफर की है लेकिन जैसे मैंने बताया था आपको योकामा जैसा कर रहा है वैसा ही सेम सिच्वेशन में हैं आपको रिप्लेस्मेंट में आता है तो 50% ही मिलेगा और 50% आपको बेर करना पड़ेगा तो दोस्तों यह रहा छे ब्रांड का आपको मैं बताया आप सोच सकते हो अगर आपका UHP साइज है कुछ-कुछ कंपनियां बड़े साइजस पर नहीं कर रही है तो आप जाके देख तो आप मिश्लिन का टायर जाके बाई कर सकते हो कुछ चोटी गाडिया है तो आप जाके ब्रिस्टान का टायर बाई कर सकते हो या आप अपो लोका ले सकते हो या गुडियर डाल सकते हो या योकामा या हैंकुक हैंकुक भी काफी बैतरीन ब्रांड है गुडियर योकामा वह बहुत हैं तो यह सब्सक्राइब करेंगा वहां से भी आप डाल सकते हो आज के लिए इतना ही आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आता है दोस्तों तो प्लीज लाइक कर लीजिए आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके सब्सक्राइब कर लीजिए आने वाले दिनों में बेटर इन वीडियो आपको देखने मिलेंगे राइडर्स प्लीज वेरल में ड्राइवर प्लीज वेशीट बेल्ट कीप दरोड क्लीन कीप दरोड सेफ किप दे सिटी क्लीन थैंक यू